हाँ, नमस्कार। फिर बुरे फंसे, हाई कोर्ट को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश नाम खाम। प्रथम दृष्टया आपकी टिप्पणी मान हानिकारक है। प्राइमा फेशी कोर्ट ने माना कि यह defamation सही है, यह मान हानि करता है यह स्टेटमेंट। और एक हाई कोर्ट जब कहता है कि प्राइमा फेशी यह केस maanhaani का है, क्रिमिनल maanhaani का है, तो यह बहुत बड़ी बात है। जब हाई कोर्ट कहता है कि प्राइमा फेशी यह defamation है, यह maanhaani है, तो यह एक बहुत सीरियस मामला है। तो फिर बुरे फंसे, झटके पर झटका, देखो भैया जेल आपको बुला रहा है। अब ऐश्वर्या कहाँ नाच रही है यह देखने का टाइम नहीं है, देखो भैया जेल आपको बुला रहा है। उच्च न्यायालय यानी झारखंड उच्च न्यायालय में rahulgandhi की बेगुनाही की याचिका खारिज। कह रहे थे मैंने कोई गुनाह नहीं किया, हम्म, मैं बेकसूर हूँ, या कोई defamation नहीं, सब रिजेक्ट हो गया, सब रिजेक्ट हो गया, या बेगुनाह नहीं है, यह याचिका रिजेक्ट हो गया। कोर्ट ने माना यह maanhaani का मामला है, यानी प्रथम दृष्टया प्राइमा फेसी या बयान maanhaani का है या बेगुनाह नहीं है। बेगुनाह का जो प्ली था वह रिजेक्ट हो गया, बेगुनाह का याचिका खारिज, आप बेगुनाह नहीं हैं यानी आप गुनाहगार हैं। ये टिप्पणियां उन सभी कार्यकर्ताओं, समर्थकों, नेताओं का अपमान है जो निस्वार्थ भाव से काम कर रहे हैं। मामला क्या था? amit shah हत्यारे हैं, amit shah हत्यारा है या हत्या के आरोपी हैं। जब यह तब कहा गया 2018 में, जब केस ऑलरेडी डिसमिस हो चुका था। 2018 maanhaani का केस, पप्पू को बहुत बड़ा झटका, क्योंकि उस वक्त कोर्ट ने, अ, उसे amit shah जी को बेगुनाह करार कर दिया गया था। तो कोर्ट के मामले के बाद अब जब, अ, जब कोई कहता है कि अब आरोपी है, तो ये एक अवमानना maanhaani का केस बनता है। कोर्ट का तो defamation है ही, लेकिन यह मेन चीज यह नहीं है। अब चुनाव में झटके पर झटका और एक झटका है, सब पार्टी छोड़कर भाग रहे हैं, ये तो अलग झटका है। अब यही है कि देखो भैया वोट खिसक रहा है, देखो भैया आप जेल जाने की तैयारी कर रहे हैं, देखो भैया जेल आपको निमंत्रण दे रहा है।
तो न्यायाधीश के पीठ बेंच ने क्या कहा? प्रथम दृष्टया प्राइमा फेशी श्री rahulgandhi ने आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व सत्ता के नशे, अब तो बनारस में वो ये नशा देख रहा था, शराब का नशा, और जब शराब नहीं पीता क्या करता है, मोबाइल का नशा। अब मोबाइल का नशा भी नहीं है, वह शराब का नशा भी नहीं है, वह जनता पार्टी के बारे में कह रहे थे नेतृत्व का नशा और झूठ बोलने वालों से बना था। इसका मतलब यह है कि बीजेपी के कार्यकर्ता ऐसे व्यक्ति या व्यक्तियों यानी हत्या आरोपी को अपना नेता मानते हैं। यह लांछन प्रथम दृष्टया मानहानिकारक है। झटके पर झटका कोर्ट ने माना यह maanhaani का मामला है, इसलिए यह केस लगेगा, यह बेगुनाह नहीं है, यह बेगुनाह की अर्जी खारिज। अब यह अप्रासंगिक है कि उसका क्या होगा, यह जेल जाएगा नहीं जाएगा, इससे कोई मतलब नहीं। मुद्दा यह है कि हताशा और गुस्से में यह और अधिक तमाशा करेगा, और अधिक गलतियां करेगा, बौखलाहट में और अधिक, अ, अंट शंट बकेगा, और जहां बीजेपी को वोट मिलेगा वहां हमें मनोरंजन मिलेगा और कांग्रेस को जीरो बटा सन्नाटा मिलेगा। अगर जेल न भी मिला तो मनोरंजन तो जारी है, और बीजेपी को वैसे भी rahulgandhi के हर भाषण से बीजेपी को दस परसेंट वोट एक्स्ट्रा मिलता है। अब यह दस से बढ़कर कहीं बीस परसेंट न हो जाए। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे ऐसा और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।